दूसरे टेस्ट मुकाबले के चौथे दिन इंग्लैंड को 106 रनों से हराकर टीम इंडिया ने रचा इतिहास। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच दूसरे टेस्ट मुकाबले के चौथे दिन भारतीय गेंदबाजों की घातक गेंदबाजी के दम पर टीम इंडिया ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए इस मुकाबले को 106 रनों से जीतकर सीरीज में एक एक की बराबरी कर ली है। तो दोस्तों, मैं आपको चौथे दिन के खेल का पूरा रोमांच इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन दोस्तों उससे पहले आप भी टीम इंडिया के इस बेहद ही शानदार परफॉर्मेंस को देखकर खुश है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं हम इस बेहद ही शानदार मुकाबले के चौथे दिन का पूरा हाईलाइट शुरुआत से ही। वहीं पर दोस्तों, आज चौथे दिन के पहले सेशन में एक बार फिर दोनों टीमें जब मैदान पर उतरी तो एक बार फिर इंग्लैंड के लिए कमाल की शुरुआत की क्रॉली और उनके साथ रेहान अहमद ने। दोनों बल्लेबाजों ने शानदार तरीके से टीम के स्कोर को आगे बढ़ाया। इस दौरान रेहान अहमद ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए अक्षर पटेल के चौदहवें ओवर की चौथी व आखिरी गेंद पर दो बेहतरीन चौके जड़े। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों शानदार तरीके से परफॉर्मेंस कर रहे थे, लेकिन इसी बीच भारतीय टीम को बाईसवें ओवर की पांचवीं गेंद पर रेहान अहमद के रूप में पहली सफलता मिली, जब वो अक्षर पटेल की गेंद पर स्टंप के सामने पाए गए और भारतीय टीम को पहली सफलता मिल गई। रेहान अहमद अच्छी बल्लेबाजी जरूर कर रहे थे, लेकिन अक्षर पटेल का शिकार बनकर वो पेविलियन लौटे। रेहान की हम बात करें तो उन्होंने इकतीस गेंदों का सामना किया और तेईस रनों की पारी खेली। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ओली पोप क्रीज पर उतरे, लेकिन इसी बीच तेईसवें ओवर की पांचवीं गेंद पर क्रॉली के बल्ले से एक और कमाल का चौका देखने को मिला। तो वहीं पर इसके बाद उन्होंने छब्बीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर भी सामने की तरफ एक और कमाल का चौका जड़ दिया और इस चौके के साथ ही शानदार बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने अपना बेहतरीन अर्धशतक पूरा कर लिया। इंग्लैंड की टीम के लिए कमाल की शुरुआत देने में वो कामयाब हुए। इसके बाद ओली पोप ने भी कमाल का स्वीप शॉट खेलते हुए बिहाइंड the square गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा अक्षर पटेल की। तो इसके बाद उनका शानदार परफॉर्मेंस आगे भी जारी रहा, लेकिन इसी बीच दोस्तों यहाँ पर उनतीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर रविचंद्रन अश्विन की गेंद पर स्लिप में खड़े रोहित शर्मा के एक कमाल के कैच ने यहाँ पर ओली पोप की पारी को समाप्त किया। ओली पोप इस मुकाबले में आक्रामक बल्लेबाजी का रुख अपना रहे थे, लेकिन इक्कीस गेंदों पर तेईस रन बनाकर वो भी रविचंद्रन अश्विन का शिकार बने। इसके बाद जो रूट क्रीज पर उतरे तो उन्होंने आते ही आक्रामक बल्लेबाजी करनी शुरू कर दी और पहली गेंद पर चौके के साथ अपना खाता खोला। तो वहीं पर इसके बाद तीसरी गेंद पर भी उन्होंने रिवर्स स्वीप के जरिए एक और शानदार चौका लगाया। इसके बाद एक कमाल का छक्का भी उनके बल्ले से देखने को मिला, लेकिन इसके बाद यहाँ पर अश्विन ने इकतीसवें ओवर की आखिरी गेंद पर जो रूट की पारी का अंत किया। यहाँ पर जो रूट एक और बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन सीधे अक्षर पटेल के हाथों में उनका कैच चला गया और भारतीय टीम को जो रूट के रूप में सबसे बड़ी सफलता मिल गई। जो रूट की हम बात करें तो इस मुकाबले में वो दस गेंदों का सामना करने के बाद सोलह रनों की पारी खेलकर पेविलियन लौटे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर चौंतीसवें ओवर की चौथी गेंद पर जॉनी बेयरस्टो ने एक और शानदार चौका जड़ा। तो इसके बाद रविचंद्रन अश्विन के ओवर में भी उनके बल्ले से कमाल का चौका देखने को मिला।
तो वहीं पर उनका शानदार परफॉर्मेंस अब जैक क्रॉली के साथ मिलकर आगे बढ़ रहा था और दोनों बल्लेबाज धीरे धीरे टीम के स्कोर को तेज़ी से आगे बढ़ा रहे थे। लेकिन तभी टीम इंडिया में गेंदबाजी में बदलाव हुआ और यहाँ पर कुलदीप यादव को लाया गया और कुलदीप यादव ने बयालीसवें ओवर की आखिरी गेंद पर जैक क्रॉली को एलबीडब्ल्यू आउट करके पेवलियन भेजा। रोहित शर्मा का एक कमाल का रिव्यू था और बिल्कुल स्टंप्स के सामने पाए गए थे जैक क्रॉली और भारतीय टीम को इस मुकाबले की एक और महत्वपूर्ण सफलता मिल गई। जैक क्रॉली काफ़ी शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन 132 गेंदों का सामना करने के बाद तिहत्तर रन बनाकर वो पेविलियन लौटे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर शानदार गेंदबाजी जसप्रीत बुमराह की भी जारी रही और तैंतालीसवें ओवर की चौथी गेंद पर उन्होंने पेविलियन भेजा शानदार गेंदबाजी करते हुए जॉनी बेयरस्टो को। बेयरस्टो भी स्टंप के बिल्कुल सामने पाए गए थे और भारतीय टीम को एक और महत्वपूर्ण सफलता मिली। जॉनी बेयरस्टो यहाँ पर खतरनाक साबित हो सकते थे, लेकिन उन्होंने आखिरकार छत्तीस गेंदों का सामना जरूर किया, लेकिन छब्बीस रन बनाकर वो भी जसप्रीत बुमराह का शिकार बने। और दोस्तों आज के दिन के पहले सेशन बिल्कुल भारतीय टीम के नाम रहा, क्योंकि इस सेशन में भारतीय टीम ने शानदार गेंदबाजी करते हुए पाँच सफलताएँ प्राप्त की। हालाँकि इंग्लैंड की टीम ने एक सौ सत्ताईस रन जरूर बनाए, लेकिन अभी भी उस टीम को जीत के लिए दो सौ पाँच रनों की जरूरत थी। वहीं पर दोस्तों आज लंच के बाद जब दूसरे सत्र का खेल शुरू हुआ तो एक बार फिर बेन फॉक्स और बेन स्टोक्स क्रीज पर उतरे। इस दौरान दोस्तों एक बेहतरीन चौका बेन स्टोक्स के बल्ले से देखने को मिला। तो वहीं पर शानदार बल्लेबाजी करते हुए बेन फॉक्स ने भी जसप्रीत बुमराह के गेंद को शानदार तरीके से मिडॉन की तरफ चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर शानदार बल्लेबाजी चल रही थी, तभी तिरपनवें ओवर की चौथी गेंद पर बेन फॉक्स सिंगल लेना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर श्रेयस अय्यर के एक कमाल के थ्रो ने समाप्त की बेन स्टोक्स की पारी, क्योंकि बेन स्टोक्स उतने तेज नहीं भाग रहे थे, जिसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा और भारतीय टीम को बड़ी सफलता मिल गई, क्योंकि यहाँ पर श्रेयस अय्यर के एक डायरेक्ट हिट ने उनकी पारी को समाप्त कर दिया। उन्होंने उनतीस गेंदों का सामना किया और ग्यारह रन बनाकर पेविलियन लौटे। वहीं पर दोस्तों स्टोक्स के आउट होने के बाद टॉम हार्टली क्रीज पर उतरे तो उन्होंने रविचंद्रन अश्विन की गेंद पर एक कमाल का छक्का लगाया, जहां पर लॉन्ग ऑन के ऊपर से उन्होंने गेंद को छह रनों के लिए भेजा। इसके बाद दोस्तों कुलदीप यादव की गेंद पर बेन फॉक्स के बल्ले से भी एक कमाल का छक्का देखने को मिला, जब उन्होंने डीप मिड विकेट के ऊपर से गेंद को छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। इसके बाद टॉम हार्टली और उनके साथ मिलकर बेन फॉक्स ने कमाल की साझेदारी करते हुए टीम के स्कोर को काफ़ी शानदार तरीके से आगे बढ़ाया और दोनों बल्लेबाजों ने मात्र तिरसठ गेंदों पर ही पचास रनों की पार्टनरशिप पूरी कर डाली। लेकिन इसके बाद दोस्तों जसप्रीत बुमराह की घातक गेंदबाजी एक बार फिर देखने को मिली, जब पैंसठवें ओवर की आखिरी गेंद पर उन्होंने बेन फॉक्स को कॉटिन बोल्ड आउट करके पेवलियन भेजा और भारतीय टीम को एक और महत्वपूर्ण सफलता दिला दी। यहाँ पर शानदार तरीके से गेंदबाजी करते हुए जसप्रीत ने फॉक्स को पेवलियन भेजा। और हम बात करें बेन फॉक्स की तो उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया, उनसत्तर गेंदों पर छत्तीस रनों की पारी खेलकर वो पेवलियन लौटे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अड़सठवें ओवर की तीसरी गेंद पर मुकेश कुमार ने शोएब बशीर को भी विकेट कीपर सरीकर भारत के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेजा और एक और सफलता भारतीय टीम की झोली में डाल दी। यहाँ पर आउट होकर पेविलियन लौटे शोएब बशीर, जिन्होंने अपना खाता भी नहीं खोला, जबकि मुकेश कुमार को पहली सफलता मिली इस टेस्ट मुकाबले की। इसके बाद जेम्स एंडरसन और यहाँ पर टॉम हैटली क्रीज पर मौजूद थे। दोनों ने एक एक चौका जरूर लगाया, लेकिन इसके बाद सत्तरवें ओवर की दूसरी गेंद पर जसप्रीत बुमराह ने टॉम हैटली को बोल्ड करके पेविलियन भेजा और भारतीय टीम की जीत सुनिश्चित कर दी। इस मुकाबले में भारतीय टीम ने इंग्लैंड को दूसरी पारी में दो सौ बानवे रनों पर ऑल आउट कर दिया। जसप्रीत बुमराह ने तीन तो वहीं पर रविचंद्रन अश्विन ने भी तीन सफलताएं प्राप्त की। एक एक सफलता मुकेश कुमार, कुलदीप यादव और अक्षर पटेल को मिली, जबकि टीम इंडिया ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए इस मुकाबले को एक सौ छह रनों से जीतकर सीरीज में बराबरी कर ली। तो दोस्तों, आपको आज का ये मुकाबला कैसा लगा हमें कमेंट में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।